Firozabad लोकसभा सीट में त्रिकोणी मुकाबले के बीच में वोटिंग लगातार हो रही है। इस बीच हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं Gathbandhan के जो प्रत्याशी हैं अक्षय यादव जी। ये बताइए अक्षय जी कि क्या स्थिति आप देख रहे हैं, लगातार अलग अलग बूथ में जा रहे हैं, किन मुद्दों पर आप जनता से संपर्क कर रहे हैं और क्या स्थिति देख रहे हैं?
देखिए, संपर्क तो हम लोग ख़त्म कर चुके, प्रचार बंद हो चुका है। आज तो हम बस ये देख रहे हैं कि वोट कैसा पड़ रहा है, परसेंटेज कैसी पड़ रही है। जो किसान आदमी अभी तो खेत में लगा हुआ था, लाई का काम चल रहा है, वो कर करके वोट डालने आ रहा है। और जिस बूथ पर गए कह रहा है कि साहब एक बजे परसेंटेज देखिएगा, हमारा परसेंटेज एकदम से एक बजे बढ़ेगा। और पूरा का पूरा वोट जिन बूथों पर गए हैं, Gathbandhan के पक्ष में पड़ता हुआ हम लोग को नजर आया है। चाहे बाजार का वोट हो, शहर का हो, चाहे गांव का हो, सारा वोट Gathbandhan के पक्ष में पड़ता हुआ नजर आया हमें।
तीन दल अलग अलग हैं जिसमें Gathbandhan की तरफ से आप हैं, बीजेपी के भी प्रत्याशी हैं, आपके चाचा जो कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी से हैं, क्या स्थिति देख रहे हैं चाचा की आप अपने हिसाब से?
यहाँ पर किसी को कुछ नहीं मिलने वाला है। जो लोगों ने नई पार्टी बनाई है, उनकी पार्टी का अस्तित्व भी अगले महीने तेईस तारीख को ख़त्म हो जाएगा जब रिजल्ट निकल कर आएंगे।
आप लगातार अलग अलग जगहों पर घूम रहे हैं, जैसा कि हमने शिवपाल जी से बातचीत किया, उन्होंने कहा कि बेटे को तो हमने गोद में खिलाया है, संस्कार भूल गया है और हमारे सामने खड़ा हो गया।
मैं यहाँ पहले से सांसद था, नेताजी ने मुझे टिकट दिया था, उसके बाद हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी ने मुझे टिकट दिया है और मैं अपने धर्म का पालन कर रहा हूँ। जिस तरीके से भगवान कृष्ण ने कहा था अर्जुन से कि युद्ध में हमेशा धर्म का पालन होना चाहिए, और वो इसी धर्म का मैं पालन कर रहा हूँ। आज के युद्ध यही होते हैं, वोट डालने वाले।
क्या आपको लगता है कि किसी न किसी रूप में कहीं से समर्थन चाचा को मिल रहा है? हालांकि उन्होंने इस बात को नकारा है कि हमें कोई समर्थन किसी से बैकिंग नहीं है। आप लोगों ने पहले भी कुछ उनके ऊपर टिप्पणी की थी?
नहीं, हम लोग शुरू से कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की बी टीम के रूप में काम कर रहे हैं, लेकिन Firozabad की जनता ने भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की बी टीम को भी नकारने का काम आज करा है, ये हमें देखने को मिला है।
स्थिति क्या देख रहे हैं तेईस मई को? आज तो वोटिंग परसेंटेज अभी तक तो कम है, क्या आप अपनी स्थिति देख रहे हैं?
हमारी स्थिति रहेगी चार लाख वोटों से ज़्यादा से चुनाव जीतेंगे, बाकी सारे लोग एक चौथाई में निपट जाएंगे।
एक ये भी चाचा ने आरोप लगाया है कि मायावती से जिनका विरोध था मुलायम सिंह जी यादव साथ में आ गए हैं, इससे पार्टी को नुकसान होगा।
जब नेताजी और मायावती जी दोनों लोग मैनपुरी के मंच पे एक साथ खड़े थे, नेताजी ने साफ साफ कहा मैं आपका आदर करता हूं, सम्मान करता हूं कि आपने आकर मेरे लिए अपील करी। इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? जब बड़ों ने स्वीकार कर लिया तो छोटे शायद संस्कार भूल गए हैं, ऐसा लगता है मुझे।
तो यानी कि वो आपके ऊपर आरोप लगा रहे हैं संस्कार भूलने का, आप उनके ऊपर लगा रहे हैं, क्या है स्थिति?
अगर आप इस तरह की बात कह रहे हैं कि नेताजी किस तरीके से आ गए हैं, तो अगर बड़ों के ऊपर कोई आरोप लगा रहा है तो वो संस्कार भूल गए, इसमें कोई दो राय नहीं है।
एक अंतिम सवाल, चाचा भतीजे की इस लड़ाई में भतीजे की क्या स्थिति होगी?
भतीजा यहाँ से जीत कर जाएगा और भारी बहुमत से जीत कर जाएगा।
शुक्रिया आज तक से बातचीत करने के लिए।
Thank you.
कैमरामैन अनिल जायसवाल के साथ जितेंद्र सिंह।